जी हाँ, क्या आपको पता दोस्तों की भारत देश के अंदर लोकडाउन खत्म होने के बाद शरकार के नेक्स्ट प्लानिंग क्या है? आपको पता होगा कि मोधी सरकार ने 21 दिन का देश में लोकडाउन किया हुआ, राइट? और वो लोकडाउन ठीट 14 अप्रेल 2020 को समाप्त होने जारां, लेकिन क्या आप जानते हो, 14 अप्रेल के बाद गौर्रमेंट की प्लानिंग क्या है? देश में क्या नहीं व्यवस्ताइं चालू होगी? क्या नए नियम, नए कानून, काईदे लागोंगे? क्या वापस मार्केट, बाजार, दुकाने वगरा सब कुछ वैसे ह पहले थे, या फिर क्या बदलाओ आपको देखने को मिलेगा, जो कि लोकडाउन के पहले बजार में था और अब नहीं होगा, आए दोस्तों जानते हैं इस थोड़ी सी ब्रेकिंग न्यूस अपडेट को थोड़ा विस्तार से, अभी कर लायो बड़ा अपडेट आ रहा है, दोस्तों की पीए मोदी ने लोकडाउन के बाद बनाई एक रन नीती, जान या किर क्या है उनका प्लान, तो दरसल दोस्तों इस सब्ता के सुरुआत में ही प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने वीडियो कॉन्फेसिंग के जरिए के बिनेट बेटक के दोरान मंतरियों से लोकडाउन के बाद की रन नीतीयों पर काम करने को कहा दरसल आपको पता होगा कि पिछले सब्ता में ही पीए मोदी जी ने देश के सबी मुख्य मंतरियों जो अभी वीडियो कॉन्फेसिंग के जरिये बातचित की और इसमें अब दोस्तों उन्होंने केबिनेट की मीटिं कोवेड-19 यानि कि ये कोरोना का असर जो दुनिया भर में चल रहा ना इसका अर्थ व्यावस्ता पर जो बूरा असर पड़ा उसको कम कैसे किया जाए इस टोपिक पर मुखे रूप से चर्चा हुई वीडियो कॉन्फेसिंग के जरिये केंद्रिया मंतरियों से बात करते यानि कि दोस्तों पीया मोदीशे का ये कहना है कि एक ऐसे इंडाक्शिंग तयार कि जाए देश में जिससे कि जादा तर चीज़ें मेकिन इंडिया की ही हो ताकि भारत के अंदर रोजगार बढ़ेगी इससे भारत में प्रडॉक्शन बढ़ेगा तो चाहिर सी बात है वरक पर फोकस किया जाए जो कि कोविड-19 के लिए हो स्पोर्ट नहीं है प्रदान मंत्रीजी ने का दोस्तों की संकट से हमें मौका मिला कि हम मेडिकल स्टोर्स में आत्म निलबर्त बने यानि कि दोस्तों अभी भी हमारे देश में कैसारी से दवाईयां वगरा है जो कि हम आउ पर फिर वापस बढ़ भी सकता है ध्यान रखेगा अभी तक गौर्वर्मेंट का ओफिचल को स्टेट्मेंट नहीं आया लेकिन जो प्री प्लानिंग चल रही हैं मीडिया रिपोर्ट्स के अकोडिंग वह आपको बताते हैं तो वह ऐसे हैं दोस्तों की प्लान है कि 14 तारीक के बाद जब लोगडाउन खुलेगा ना तो उसको स्लोली स्लोली खुला जाए पहले उन जगहों के लोगडाउन को उनी के अंदरों को खुल जाएगा जैसे की दूद सबजी राशन की दुकाने बगएरा इनको लोगडाउन से बाहर किया जाएगा और उसके बाद धीरे-धीरे दूसरे बिजनिसे काम धंदू को लोगडाउन से अटाए जाएगा लेकिन ऐसा नहीं कि डारेक्ली सभी को ए इस दुनिया में चल दे इस बीमारी पर कंट्रोल भारत में साइद नहीं बना पाते और आज भारत बहुत ज़्यादा गंबिर सिचुएशन पर चला जाता अगर सरकार समय रहते लोगडाउन और दूसरी विवस्ताएं नहीं करती तो समझ रहे होंगे ना इसलिए प्लीज 24 तरिक जब तक लोगडाउन अविलेबल हैं 6-7 दिन 8 दिन और तब तक प्लीज आप अपने गरू में ही रहें गरू से बाहर ना जाएं तो ही ज्यादा बहतर होगा और इसके अलावा पे दूस्तू राज्जियों और जीला प्रसेशन से लगातार संपर्त में मंतरी लोग हैं एक दूसरे के संपर्क में रहें और दोस्तों इस बीमारी से होट्सपोर्ट वाले राज्जी जो हैं चिला प्रसेशन जो हैं उन पर विसेश ध्यान दिया जाए और साथ ही काला बाज़ारी की सिकायत पर तुरंत एक्शन लिया जाए परदान मंतरी जैनी ये भी का ही भी दोस्तों जब लोगडाउन लगा हुआ इस दोरान कई लोग काला बाज़ारी भी कर रहे हैं जैसे कि क्यों काटा चीए तो 40 रुपे किलो जबकि पहले वह 20-25 काई बेच रहे हो लेकिन अभी कुन के ब्लेक में देना ना उनको तो इन चीजों पर भी रोक लगाई ज सरकार को बड़े लेवर पर कदम उठाने होंगे सबी मंत्रियों को बिजनिस कंट्यूनिटी प्लान त्यार करना होगा बता दें कि 24 मार्स से देशवर में 21 दिन के लिए लोगडाउन लगा दिया गया है जो कि 14 अप्रेल को खत्म होने वाला और 14 अप्रेल के बाद और सरका गुडबाय और जय हिंग जय बारत वंदे मात्रा